मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंदर आपने आवेदन किया होगा, लेकिन आप में से बहुत से स्टूडेंट पेंडिंग की समस्या को लेकर परेशान थे। तो साथियों, आज आपके लिए एक गुड न्यूज़ आ चुकी है, यानी कि इसके अंदर एक ऐसा ऑप्शन जोड़ दिया गया है जिसके थ्रू आपका सिलेक्शन इसके अंदर 24 घंटे के अंदर हो जाएगा, यानी कि आपकी पेंडिंग की समस्या 24 घंटे के अंदर सॉल्व कर दी जाएगी। तो कैसे उस ऑप्शन का यूज़ करना है और कैसे इस सारी प्रॉब्लम को हल करना है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ। साथियों, इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर आप इसको स्किप करके देखते हैं तो इस ऑप्शन का कोई मतलब नहीं रह जाता है, यानी कि इस ऑप्शन का आपको बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर आप एक भी स्टेप मिस कर देंगे तो वाकई में इसके अंदर नौकरी नहीं मिल सकती। इसलिए आप थोड़ा सा केयरफुली इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको चीज़ें समझ में आ पाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर साथियों आप हमारे चैनल पर नए हैं और इस प्रकार के लेटेस्ट अपडेट देखने की प्रचंड इच्छा रखते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबा के रखिए ताकि आने वाले हर अपडेट आपको तुरंत मिल पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले साथियों आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर थ्री लाइन पर आप जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये सारे ऑप्शन शो हो जाएंगे। इसमें लॉगिन पर आपको क्लिक करना होगा। इसमें साथियों आपको अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर देना है। लॉगिन करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा, जहां पे आपने जितने भी आवेदन किए हैं सभी में पेंडिंग दिखाया जाएगा, यानी कि आपकी पहले से पेंडिंग की प्रॉब्लम है तो ये सारी आपके सामने अभी भी शो कर रही होगी। तो अब आपको उस ऑप्शन का यूज़ कैसे करना है वो हम देखते हैं। साथियों, अगर आज आप इसको लॉगिन करके देखेंगे तो आपके सामने एक नया ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है टिकट देखें, और उसी के ऊपर आप देखेंगे टिकट बनाएं। तो टिकट बनाए के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। इसके अंदर एप्लीकेशन सर्विस या फिर सेवाएं वाला ऑप्शन आप देखेंगे। इसमें जब आप सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे तो मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना वाला ऑप्शन दिखाई देगा, उसको चूज़ करना होगा। उसके बाद आपको अपना जिला सिलेक्ट करना होगा और मदद का विषय आपको पेंडिंग लिखना होगा, यानी कि इसमें पेंडिंग का ऑप्शन आपको दिखाई देगा तो उसको चूज़ करना होगा। मदद का विषय आप चाहें तो यूज़ करें या फिर इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे जब विषय में आप देखेंगे तो सब्जेक्ट में आपको पेंडिंग लिख देना है, पेंडिंग प्रॉब्लम आप लिख सकते हैं। और उसी के नीचे ऑप्शन दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन, तो आपको कुछ भी समस्या हो इसके अंदर तो आप इसके अंदर लिख सकते हैं, इनको बता सकते हैं सारी चीज़ें। और बाकी नीचे आपके सामने चूज़ फाइल का ऑप्शन दिखाई देगा। इसके अंदर आप एक इमेज अपलोड कर सकते हैं, यानी कि आपको एक फ़ोटो अपलोड करना होगा। और फ़ोटो कौन सा होगा जिसके अंदर आपको नौकरी चाहिए, यानी कि जिस कंपनी के अंदर आप नौकरी चाहते हैं उसके ऊपर आपको हाईलाइट कर देना है और जिसमें पेंडिंग दिखा रहा है उसी को हाईलाइट करेंगे आप और इसके अंदर अपलोड कर देंगे।
आगे आपको क्रिएट टिकट पर क्लिक करना होगा। बस इतना ही करना है आपको और आपकी टिकट क्रिएट हो जाएगी। ये बस या फिर ट्रेन की टिकट नहीं है। और इसमें अगर आप देखना चाहते हैं कि जो आपने जनरेट की है टिकट वो किस प्रकार की बनी है, तो आप व्यू जनरेट टिकट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, जिसके अंदर आपको पूरी डिटेल बताई जाएगी, टिकट नंबर बताया जाएगा, सब्जेक्ट और आपने कौन सी डेट में किया है, ये सारी चीज़ें दिखाई जाएगी। जब आप सेकेंड लास्ट ऑप्शन देखेंगे तो उसके अंदर टिकट स्टेटस का ऑप्शन दिया हुआ है। इसके अंदर आपका स्टेटस दिखाया जाएगा। 24 घंटे के अंदर आपकी प्रॉब्लम सोल्व कर दी जाएगी। उसके बाद आप इसको जब लॉगिन करेंगे तो आप यहाँ स्टेटस में देख सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो उसको सुधार करके आप इसके अंदर सिलेक्शन ले सकते हैं। इसके बाद भी अगर साथियों आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप व्हाट्सएप पे हमसे चैट कर सकते हैं, वहाँ पर भी मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा। I hope साथियों आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और सारी जानकारी समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। वीडियो को वॉच करने के लिए thank you so much.